हाई लो गाई वेलकम डू डू डगी असर यूडिव चनल और कैस्ट फाइनली ओपो ने इंडिया में अपना ओपो F15 लॉंच कर दिये प्राइस पॉइंट निकल के आ चुके स्पेसिफिकेशन निकल के आ चुके और आज की इस वीडियो में मैं अपने अनस ओपीनियन जो है आप लोग के साथ में शेयर करूँगा और आपको बताऊंगा क्या ये फोन लेने लाइक है वेली फोन मरी है या आप बोल सकते ओवर प आपको बता दू दो हफते पहले ही मैंने यहां पर आपको सारे स्पेसिफिकेशन जो बताया था एस विले जो प्राइस पॉइंट गैस करा था सेम टू सेम यहां पर वही चीज़ निकली है तो बहुत ही अच्छा लगा कि हमने यहां पर गैस करे और आप में से बहुत सारे के बिल और डिजाइन से जो बैक बना ले दिखने में काफी जबता से यहां पर यह स्मार्टफोन दिखता है गेंड फिनिश है ग्लॉसी टाप का बैक पनल देखने को मिलता है लेकिन आपको बता दू जो बैक पनल हो आपको पॉली कार्बई बदल प्लास्टिक का देखने डिस्प्ले प्रवाइड करा है वो भी गुरिल अग्लास 5 की प्रडेक्शन के साथ में दिखने में यहां पर डिस्प्ले भी काफी जबर्दस रहने वाला है क्योंकि यहां पर आपको डीप ब्लैक्स और पंची कलर मिलेंगे जो के एमोलेड में आपको देखने को मिलता है रहां पर आपको 8GB की रहां मिल जाती है 128GB स्टोरिज के साथ में एस वोलेज यूफस 2.1 का स्टोरिज टैप मिलता है और अच्छी चीज यह है कि यहां पर आपको ट्रिपल कार्ट देखने को मिलता है परफॉर्मस की बात करें जो कि फोन का आप बसकते हो सबसे नीचा वा स्मार्ट फोन के लिए मुझे नहीं लगता कोई भी एंगल से यह अब बोसकते हो वैली फॉर मनी चिपसेट है बात करें यहां पर यह फोन के कैमरास के बारे में तो यहां पर आपको बैक में कार्ट कैमरे का सेटप मिलता है 48MP का आपको प्राइमेरी संसर मिलता है सामसंग GM1 सेंसर है 8MP का अल्टरा वाइडिंगर लैंस है 2MP का आपको मैक्रो लैंस मिलता है और 2MP का आपको डैफ सेंसर मिल जाता है और आपको बता दूए आपको स्मार्टफोन में जो मिलते है वो तो मिलेंगे ही साथ में सेलफी कैमरा यहां पर आपको 16MP का दिखने को मिल जाता है स्क्रीन फ्लेश के साथ में तो कैमरा आपको अच्छे लग रहे है अगेन वही स्टोरी रहेगी कि डेलाइट में अच्छी का सी इमेजे आपको आपको आपको सारे संसर देखने को मिल जाते हैं इंक्रूडिंग इन डिस्प्लेश इंपन स्कैनर मिलता है और फेस अनलॉक का फीचर भी मिल जाता है 3.5 mm headphone jack का अधी support देखने को मिलता है पर रिलाइफ के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको 4000 image की बैटरी मिलती है type C का port है और 20 watt के आपको fast charging मिलता वो 3.0 का support देखने को मिल जाता है जो के तकरीबन एक घंटा एक घंटा दस बेट मापका 0-100% phone चार्ज कर देगा जो के काफी कमाल की बात है तो यह पुरे specification आपको देखने को मिलते हैं अब आप बोलोगे भाई price point क्या है price point एक ही विरेंडे 8GB 128GB price point इंडिया में रखी गई है 19,990 रुपे मतब 20,000 की price point पर आपको इंडिया में देखने को मिलेगा सारे offline store online कहीं से भी आप जाओगे ads ये ads देखने को मिलेंगे as well as यहाँ पर यह फोन को मतब सामने से बुला जाएगा कि यह फोन को ले लो and definitely 20,000 रुपे में अगर आप देखोगे तो over price smartphone है अगर आप इसे compare करते हो realme X2 हो गया over price phone जैसे के ओपो के offline के phone रहते है वैसे यह phone भी आपको देखने को मिल रहा है तो क्या यह phone लेना चाहिए वो सारे smartphone को छोड़के तो मैं आपको इस phone बिल्कुल भी recommend नहीं करूंगा क्योंकि already यार आप realme X2 offer वगरा में 14-15,000 रुपे में मिल जाता है तो कि इसे far better आपको processor provide कराता है bill quality अच्छी है और बाकी की surge of features camera वगरा वगरा वो भी काफी बड़ी है तो कुल मिला के मैं आपको यह highly recommend नहीं करता हूँ unless अगर आप Oppo के बहुत बड़े fan और आपको offline में जाके नया phone लेना है तब देख सकते हो otherwise यह मेरे हिसाफ से 20,000 रुपे में बिल्कुल भी worth नहीं है Helio P70 कौन देता है यार 20,000 की price point पे आप ज़रूर मिचे नीचे comment section में यह चीज़ के बार में बता सकते हो तो क्या में बताना आपको 20,000 रुपे के हिसाफ से Oppo F15 value for money लगा या नहीं लगा क्या आप यह फोन को यहापर considerate करोगे या Realme और Xiaomi के जो value for money device उसको considerate करोगे मुझे बताना नीचे comments में सब्सक्राइब करें चैनल को subscribe कर देना मिलता उससे के लिए किसी वीडियो में जब तक के लिए thank you